नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। ना अमेरिका को हमेशा की तरह इस बार भी India के इंटरनल मैटर से बहुत ज़्यादा मतलब है और जो अमेरिका के स्टेट सेक्रेटरी है एंथनी ब्लिंकन, उन्होंने ओपनली कहा है कि India में एंटी कन्वर्जन लॉ बहुत ही ज़्यादा सख्ती से लगाया गया है और लोगों को पकड़कर जेल कर दिया जाता है और जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके वर्शिप प्लेसेस को डिमोलिश किया जाता है, उस पर बुलडोजर चला दिया जाता है, उनके घर को गिरा दिया जाता है। रिलीजियस hate speech बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, एक दूसरे के धर्म को गाली दिया जाता है। India में सरकार पूरी तरह से नज़र बना के रखती है कि कौन किस धर्म में कन्वर्ट हो रहा है। ओवरऑल अगर India की बात की जाए तो India में ऐसा कोई कानून नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट अपने स्टेट में लगा सकती है, इसके लिए उनके पास में अलग से प्रावधान है, directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, तो वो ऐसा कर सकते हैं। और दूसरी बात क्या है कि उसमें भी ये क्लियर किया जाता है कि किसी को कोई बहला फुसला के या पैसे देकर या फिर दबाव में तो नहीं कन्वर्ट करवा रहा है। मान लो कि India में माइनॉरिटीज़ को जो मेजोरिटी है वो ज़बरदस्ती बोल दे कि आप धर्म चेंज कर दो, और अगर India में कानून ही ना हो तो किसके पास जाएंगे कि कहेंगे कि हमारा तो धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है। तो ये जो अमेरिका का देखने का तरीका है ये दूसरे एंगल से देख रहे हैं, लेकिन हमेशा माइनॉरिटीज़ के ऊपर तो दबाव बनाया जा सकता है ना कि आप धर्म बदल लो। तो माइनॉरिटीज़ की सुरक्षा में आ गया, अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट इस तरह के कानून रखती है तो माइनॉरिटी जाके वहाँ पे डीएम से बोल सकती है ना कि देखो हमारे ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, या जो भी स्थानीय पुलिस निकाय हैं। लेकिन ऐसा है नहीं, अमेरिका को लग रहा है कि नहीं, India ने जो कानून बनाया है वो मेजोरिटीज़ को कन्वर्ट होने से बचाने के लिए। अरे मेजोरिटीज़ को कन्वर्ट होने की क्या ज़रूरत है, अगर मेजोरिटी चाहेगी तो माइनॉरिटी को कन्वर्ट करवा लेगी दबाव से। ये जो कानून होता है एंटी कन्वर्जन लॉ, ये सिर्फ और सिर्फ ऐसे चीज़ों के लिए बनाया जाता है जो कि ज़बरदस्ती से कोई कुछ ना करा पाए। अगर किसी की इच्छा है वो कर रहा है तो उसमें कोई किसी को मना नहीं कर सकता है, क्योंकि अभिव्यक्ति की आज़ादी है और आर्टिकल 28 जो India का है के हिसाब से आप जो धर्म चाहो उसमें जा सकते हो, कोई रोक नहीं सकता है, जो कि एक मौलिक अधिकार है। बाकी देखा जाए तो अमेरिका का डबल स्टैंडर्ड्स रहा है और वैसे अमेरिका खुश नहीं है India और रूस के रिलेशन से। हो सकता है इन द फ्यूचर अगले महीने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस जाए, इस वजह से भी अमेरिका लगातार सवाल उठाना शुरू कर चुका है और वेस्टर्न कंट्रीज भी इस पर कमेंट कर सकती है इन द फ्यूचर, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता है कि रूस के साथ में India के रिलेशन और ज़्यादा इंप्रूव हो। हाल ही में India और रूस के रिलेशन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो रहे हैं और रूस अन्य देशों के साथ में भी अपने जो स्ट्रेटजिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एग्रीमेंट कर रहा है। रूस अपनी उपयोगिता बढ़ा रहा है एशियन कंट्रीज में और ये बात कभी भी पसंद नहीं करेगा अमेरिका। हाल ही में डिफेंस एग्रीमेंट रूस ने किया है नॉर्थ कोरिया के साथ में। इसके अलावा अन्य मिडिल ईस्ट कंट्रीज से भी रूस के अच्छे रिलेशन है, अब India से भी अच्छे रिलेशन है और चाइना से तो है ही है। इसकी जो जियोपॉलिटिकली इंपॉर्टेंस है वो लगातार बढ़ रही है, घट नहीं रही है और रूस geopolitics में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अभी हाल ही में रूस ने जो north south international transaction corridor है उसके जरिए India में कोयला भेजा है, मतलब उस रूट को यूज किया है। ये एक बहुत मैग्निफिसेंट स्टेप है। इससे क्या होगा कि अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि इसमें यूज हो रहा है ईरान और अमेरिका नहीं चाहता है कि ईरान की उपयोगिता रहे किसी तरह से। बाकी आप लोग कमेंट में बताओ कि जो ये कह रहे हैं एंथनी ब्लिंकन, जो उनके स्टेट सेक्रेटरी हैं, सही कह रहे हैं, India में ऐसा ही हो रहा है, या आपको लगता है कि ये तो प्रोपोगंडा जो हमेशा से करते थे वही है।